हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जीके का चैप्टर कर रहे हैं द फैमिली, हमारा परिवार। तो बच्चों बताओ, परिवार में कौन-कौन मेंबर्स होते हैं? स्टार्ट करते हैं। ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर मीन्स दादाजी। ग्रैंडमदर, ग्रैंडमदर मीन्स दादी जी। अंकल, अंकल मीन्स चाचा। आंट, आंट मीन्स चाची। मदर, मदर मीन्स मम्मी या माँ। फादर, फादर मीन्स पापा। बेबी, बेबी मीन्स बच्चों अगर घर में कोई छोटा बच्चा है तो उसे हम बेबी बोलेंगे, छोटे बच्चे को बेबी बोलते हैं। कज़न, कज़न मीन्स अपने जो जैसे चाचा के बच्चे या और भी फैमिली में जो अपने भाई बहन रहते हैं उनको हम कज़न बोलेंगे। सिस्टर, सिस्टर मीन्स बहन। ब्रदर, ब्रदर मीन्स भाई। तो ये सब हमारी फैमिली में होते हैं members. How many members are there in your family? आपके परिवार में कितने सदस्य हैं? तो बच्चों आपके फैमिली में कितने हैं वो यहाँ पे लिखेंगे। जैसे यहाँ पे अपने को बताया है वन टू थ्री फोर फाइव, तो अपन यहाँ पे फाइव लिख देंगे। और वैसे बच्चों आपकी फैमिली में मेंबर्स कितने हैं आपको वो काउंट करके और बताना है। What do you call your father's father? आप अपने पापा के पापा को क्या बोलेंगे? क्या बोलते हैं बच्चों पापा के पापा को? ग्रैंडफादर, दादाजी। पापा के पापा को ग्रैंडफादर, दादाजी बोलते हैं। इस तरीके से बच्चों ये पूरा आपको चैप्टर ऑरल करना है। ओके।